महाराणा ने दिवेर के किले पर केसरिया ध्वज लहरा दिया मुगलों की दिवेर हार से बुखलाई अक्पर ने सन 1584 में महाराणा प्रताप को बंदी बनाने के लिए भेजा पर जगनात का च्वाहा बुरी तरह से पराजित हुआ उसने महाराणा प्रताप से माफी मांगी और बकाईदा हरजाना भी दिया इसी के बाद महाराणा प्रताप ने कमल मीर के किले को जीत लिया जहां अमर सिंग ने कमल मीर के मुगल अधिकारी अब्दुल्ला को कई टुकडों में काट डाला इनहीं लगातार जीतों के बाद 1585 में महाराना प्रताप ने चावंड को जीत कर उसे अपनी राजधानी बनाया जिसके बाद उन्होंने लगातार एक एक करके मुगलों के 32 किलों को जीत कर अकबर की नींदें हराम कर दी